Hi guys, welcome back to my channel Rinki tutorial. This is me your Rinki and welcome to another exciting video. तो आज मैं आप लोग के साथ एक different kind of video share कर रही हूँ, जिसमें मैंने सिंपल सी सिल्क साड़ी को दिखाया है कि आप किस
किया है कि आप किस तरीके से सिल्क साड़ी को अच्छी तरीके से lehenga style में वेयर कर सकते हो। जैसे कि अभी शादियों का सीज़न स्टार्ट हो चुका है, अगर आपके पास कोई अच्छी सी हैवी सिल्क साड़ी है तो उसे आप lehenga style में वेयर कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैंने इस tutorial को शेयर किया है। I hope कि ये वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहे। हेल्पफुल रहे तो वीडियो को कर दीजिएगा एक लाइक एंड चैनल पर अगर आप नए आए हो तो सबसे पहले मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। सब्सक्राइब के बगल में एक छोटा सा नोटिफिकेशन बेल है, उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको इजीली मिल जाए। सबसे पहले साड़ी का जो कॉर्नर वाला हिस्सा होता है उसे आपको अच्छे से टक इन कर लेना है। उसके बाद आप जिस तरीके से नॉर्मल साड़ी के प्लेट्स बनाते हो उसी तरीके से इसमें भी आपको प्लेट्स बनाने हैं, बट आपको इसमें एक इंच का गैप रख के आपको प्लेट्स बनाने हैं। एक एक इंच का आपको प्लेट्स इसमें बनाना है, जिस तरीके से मैं यहाँ पे बना रही हूँ, और जस्ट सिंपली से आपको टक कर लेना है, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि आपका जो लहंगा है वो थोड़ा फ्लेयर दिखे तो आप दो पेटीकोट को भी वेयर कर सकते हो, जिससे कि आपका लहंगा जो है वो बहुत फ्लेयर दिखेगा। और आपको इस तरीके से सिंपली से प्लेट्स बना लेने हैं। एंड पल्ले के लिए मैंने यहाँ पे पल्ले का जो बाहरी वाला हिस्सा होता है उससे लेकर मैंने प्लेट्स बनाना शुरू कर दिया है। इस ट्रिक को अगर आप फॉलो करोगे तो आपका जो प्लेट्स है वो बहुत इजी तरीके से बन जाएगा एंड कोई भी दिक्कत नहीं होगी। मैंने यहाँ पे सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लिया तो सिक्योर रहेगा। उसके बाद वहाँ जो मैंने पिन लगाया था उसे मैं खोल के अच्छे से पिन अप कर लूँगी, जिससे कि जो मेरा पल्ला है वो सिक्योर रहे। तो ये है फर्स्ट स्टाइल विद डिफरेंट पल्ला। अब मैं दूसरा स्टाइल आप लोगों को दिखाऊँ जो कि बहुत सिंपल, सभी को पता ही होगा। बस आपको क्या करना है, पल्ले को खोल लेना और पीछे टक इन कर लेना है अच्छे से। तो ये है सेकंड स्टाइल। I hope कि ये वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहे। वीडियो अगर हेल्पफुल है तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, वीडियो को अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा ताकि वो भी कुछ सीख सके। तब तक मिलती हूँ अगले वीडियो में। Bye bye.
Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए।